Dear students, today we will start chapter first of English literature. Name is The Iron Balance and the Merchant's Son. It means लोहे की तराजू और व्यापारी का बेटा। In a certain town there lived a merchant by the name of Somdev. किसी शहर में सोमदेव नाम का एक व्यापारी रहता था। Because he had lost his money he made up his mind to leave that part of the country and go somewhere else. उसने उस जगह को छोड़कर दूसरी जगह जाने का प्लान बनाया बिकॉज़ क्योंकि उसके पास पैसे नहीं थे। नाउ इन हिज हाउस, अब उसके घर में Somdev had a very heavy iron balance. Somdev के पास एक बहुत ही भारी तराजू थी। दैट जो he had inherited from his forefather, जो कि उसने अपने पूर्वजों से प्राप्त की थी, उसके पूर्वजों की थी वो जो तराजू थी। He deposited this with another merchant named Ramlal. उसने इस तराजू को रामलाल नाम के एक व्यापारी को दे दी, मतलब उसके पास जमा कर दी थी। उसके घर में वही एक तराजू रह गई थी, वो भी उसने अपने दोस्त को जमा कर दी जिसका नाम क्या था, Ramlal. And then left for a different parts of the country. और उसके बाद वह विभिन्न मतलब विभिन्न विभिन्न जगहों पर छोड़कर चला जाता है, कई शहरों में जाता है घूमने के लिए। When he had travelled all over the country to his heart's content, जब वह अपने दिल की तसल्ली के लिए जब सब जगह वह यात्रा कर लेता है, जब उसे लगता है कि नहीं कहीं मतलब मुझे घर वापस चलना चाहिए, उसको ये महसूस होता है कि वह यहाँ पर कुछ नहीं कर पाएगा, तब वह तब Somdev return to his own town, तो सोमदेव अपने शहर में वापस रिटर्न हो जाता है, वापस आ जाता है। वेंट टू रामलाल हाउस, और वह रामलाल के घर पर गया। एंड सेड, और कहा, हो मित हो friend please return the balance, कृपया मेरी तराजू वापस करो। दैट जो आई डिपॉजिटेड विद यू, जो कि मैंने आपको जमा की थी, मैंने आपको दी थी। बट ब्रदर, लेकिन भाई, सेड रामलाल, रामलाल ने कहा लेकिन भाई, I no longer have it, मेरे पास वो बहुत समय से नहीं है। The rats have eaten it up, चूहों ने उसको क्या कर लिया है, चूहों ने उसे खा लिया।
Somdev said if that's the case, Somdev ने कहा यदि यह बात है, देन तब it is not your fault, इसमें आपकी गलती नहीं है। लाइफ इज़ लाइक दैट, जीवन की तरह, नथिंग लास्ट फॉर एवर, कुछ भी हमेशा के लिए नहीं होता है। Anyway I am going to the river for a bath, मैं नहाने के लिए नदी पर जा रहा हूँ। Please let your son come with me, कृपया अपने बेटे को मेरे साथ भेज दो। टू कैरी द थिंग्स, वस्तुओं को ले जाने के लिए, एंड लुक आफ्टर देम, उनको देखने के लिए। नाउ अब Ramlal was afraid that the bath thing things might be stolen. तो अब रामलाल को डर लगता है, रामलाल डर जाता है, डरा हुआ था कि कहीं उसकी जो नहाने की वस्तुएँ हैं वो कहीं खो ना जाएं। सो, इसीलिए he said to his son, उसने अपने बेटे से कहा, माय सन, मेरे बेटे, हियर इज़ योर अंकल, यह आपके अंकल हैं। He is going to the river for a bath, यह नहाने के लिए नदी पर जा रहे हैं। गो अलोंग विद हिम, उनके साथ जाओ, and carry the things that he needs, और वस्तुओं को ले जाओ जो कि उनको आवश्यकता है। एंड और so his son gladly accompanied Somdev to the river and carried his bath things. तो उसका जो बेटा होता है वो खुशी खुशी सोमदेव के साथ नदी पर चला जाता है, जो भी वस्तु होती है नहाने की उन्हें साथ में लेके जाता है। When he had taken his bath, जब वह नहा लिया, Somdev caught hold the Ramlal son, Somdev ने रामलाल के बेटे को पकड़ा, एंड थ्रू हिम, और उसे फेंक दिया, into a cave near the river bank, नदी के किनारे जो एक गुफा थी उस गुफा थी उसमें उसको फेंक दिया। किसको? रामलाल के बेटे को। He then closed the entrance with a big rock, और जो उसका एंट्रेंस प्रवेश द्वार था उसको एक बड़े से पत्थर से उसको बंद कर दिया। And returned quickly to his friend's house, और वह जल्दी से अपने फ्रेंड के घर पर वापस आ गया। When Ramlal saw his him coming back alone, जब रामलाल ने उसको अकेले आते हुए देखा, ही क्राइड, वह चिल्लाया, where is my son who went with you to the river, मेरा बेटा कहाँ है जो जो नदी पर आपके साथ गया था।
I am very sorry said Somdev. Somdev ने कहा मुझे माफ़ कर दो। But as he was standing on the banks of the river a flamingo swept down, picked him up and flew off with him. एक जब वह नदी के किनारे खड़ा हुआ था तो एक फ्लेमिंगो आया और उसने उसको पकड़ा and flew off with him और अपने साथ उड़ा ले गया। You liar said Ramlal, तुम झूठे हो, रामलाल ने कहा। How can a flamingo fly off with a child, जो फ्लेमिंगो किसी बच्चे के साथ कैसे उड़ सकता है? Return my son immediately to me, तुरंत मुझे मेरा बेटा वापस कर दो। और I shall complain against you in a royal court, और आई शैल मैं करूँगा, मैं तुम्हारी कंप्लेन दरबार में, मतलब शाही दरबार जहाँ जजेस वगैरह जो होते हैं वो मैं वहाँ आपकी कंप्लेन करूँगा आपके खिलाफ। लुक देखो, देखो, लुक देखो, हु इज़ टॉकिंग, कौन बोल रहा है? रिटॉर्टेड सोमदेव, सोमदेव ने गुस्से में उत्तर दिया, कौन बोल रहा है? Just a flamingo can not fly off, जैसे flamingo can not fly off with a child, जिस प्रकार एक फ्लेमिंगो बच्चे के साथ नहीं उड़ सकता उसी प्रकार two rats can't eat away a heavy iron balance, उसी प्रकार जो चूहे हैं वो भी लोहे की हैवी तराजू को, लोहे की तराजू को नहीं खा सकते। Give me back my balance, मेरी तराजू मुझे वापस कर दो। And I shall return your son, और मैं तुम्हें तुम्हारा बेटा वापस कर दूँगा। क्वारलिंग लाइक that, झगड़ा करते हुए, they went to the royal court, और रॉयल कोर्ट में चले गए। रामलाल बिगेन टू शाउट, रामलाल ने चिल्लाना शुरू किया, इट्स डिस्ग्रेसफुल, यह दुख की बात है। It this rascal has kidnapped my son, इस दुष्ट ने मेरे बेटे को किडनैप कर लिया है। Return his son to him said the जजेस टू द मर्चेंट, तो जजेस ने व्यापारी से कहा उस, उनका, उसका बेटा उसे वापस करो। What can I do, मैं क्या कर सकता हूँ? सोमदेव रिप्लाई, सोमदेव ने उत्तर दिया। While the child was, while the child was standing on the river bank, जब इस, जब इनका बेटा जब बच्चा नदी के किनारे खड़ा हुआ था, अ फ्लेमिंगो स्वैप डाउन, एक फ्लेमिंगो स्वैप डाउन नीचे आया, पिक्ड हिम अप और उसे पकड़ा, and flew off with him, और वो अपने साथ उड़ा ले गया। You are not telling the truth, तुम सच नहीं बोल रहे हो, सेड द जजेस, जजेस ने कहा। How could a flamingo ever fly off with a child, जो फ्लेमिंगो है वो एक बच्चे के साथ, बच्चे को लेकर कैसे उड़ सकता है? प्लीज़ लिसन, कृपया सुनो, सेड सोमदेव, सोमदेव ने कहा। Where rats can eat away a heavy iron balance, undoubtedly undoubtedly a flamingo can fly off with a child. जहाँ जहाँ चूहे एक लोहे की तराजू को खा सकते हैं, उसी प्रकार इसमें कोई डाउट नहीं है, अनडाउटली मतलब इसमें कोई डाउट नहीं है, उसी प्रकार फ्लेमिंगो भी एक बच्चे को लेके उड़ सकता है। What do you mean, तुम्हारा मतलब क्या है? सर आस्क्ड द जजेस, जजेस ने पूछा तुम्हारा मतलब क्या है? एंड और देन तब Somdev told them the whole story from beginning to end, तब सोमदेव ने शुरू से लेकर अंत तक पूरी कहानी बताई। एंड द जजेस बर्स्ट आउट लाफिंग, और जो जजेस थे वो बहुत तेजी तेजी से हंसने लगे। इन ड्यू कोर्स, इस प्रकार दे वर रिकॉन्साइल्ड विद, उनके सब समझ में आ गया। Somdev got back his balance, Somdev को उसकी तराजू वापस मिल गई। एंड रामलाल his son, और रामलाल को उसका बेटा। द जजेस वर हैप्पी, जो जजेस थे वो बहुत खुश थे।